Hello everyone, welcome back. तो आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं मैकेनिज्म electrophilic substitution reactions की। तो बेंजीन में किस तरह से electrophilic सब्सटीट्यूशन होती है, उसके क्या स्टेप्स होते हैं, वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हमने five types of substitution reactions पढ़ी है बेंजीन की। तो यहाँ पर हम मैकेनिज्म समझते हैं कि इसका एक्चुअली इसमें जो स्टेप्स इन्वॉल्व है वो कौन से होते हैं। फर्स्ट स्टेप होता है generation of electrophile. Firstly generate होता है इलेक्ट्रोफाइल, ई पॉजिटिव का जनरेशन होता है फर्स्ट स्टेप में। सेकंड स्टेप में होता है फॉर्मेशन ऑफ इंटरमीडिएट, और इंटरमीडिएट इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशंस में यहाँ पर क्या है, कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट सी पॉजिटिव, इस तरह का इंटरमीडिएट आपको देखने को मिलता है। और थर्ड एंड फाइनल स्टेप में क्या होता है, रिमूवल ऑफ प्रोटॉन होता है, माइनस एच पॉजिटिव होता है। और ये कहाँ से होगा, जो कार्बोकेटाइन बना है सेकेंड स्टेप में, उसी से आप निकालते हो प्रोटॉन, रिमूवल ऑफ प्रोटॉन होता है जो कि है एच पॉजिटिव। तो फर्स्ट स्टेप को ज़रा हम डिटेल में पढ़ लेते हैं, जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। ठीक है, इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करना है। वैसे तो साथ ही साथ मैंने बता दिया है आपको, पीछे जो सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस थी वहाँ पर हमने साथ में कर दिया था इलेक्ट्रोफाइल कैसे जनरेट होता है। यहाँ पर चलो काइंड ऑफ हम रिवीजन ही कर लेते हैं। ठीक है, जैसे फर्स्ट है नाइट्रेशन के केस में। नाइट्रेशन के केस में इलेक्ट्रोफाइल का जनरेशन हम कैसे करते थे, जल्दी से देख लो। H two S O four लेते थे, ठीक है, H two S O four है, उसे हम थोड़ा ब्रेक करके लिख लेते हैं H two S O four को। और दूसरा है nitric acid H N O three, उसे भी हम थोड़ा सा एक्सपैंड करके इस तरह से लिखते हैं। तो यहाँ पर होते हैं लोन पेयर, और ये एक्ट करता है as a acid, H two S O four act करेगा एज ए एसिड। तो यहाँ पर क्या होता है, जो ये इलेक्ट्रॉन्स है ये एच पॉजिटिव को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे और ये यहाँ पर बन जाता है H S O four negative. ठीक है, क्योंकि क्या है, नेगेटिव जो चार्ज है, जो ये इलेक्ट्रॉन्स है ये नेगेटिव यहाँ पर नेगेटिव शो करते हैं ऑक्सीजन पे, क्योंकि बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन पीछे जा रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपका बन जाता है इस तरह से हाइड्रोजनेटेड यहाँ पर एन ओ टू, ठीक है, तो ये पॉजिटिव आ जाएगा यहाँ पर। अब क्या होता है, ये वाले जो लोन पेयर्स, ये वाले जो बॉन्ड पेयर्स है वो इस तरह से फॉल करवा देते हैं ऑक्सीजन पे, तो आपको यहाँ पर मिल जाता है वाटर रिमूव हो जाता है, साथ में एन ओ टू पॉजिटिव, नाइट्रोजन पे पॉजिटिव आ जाता है, because जो ये बॉन्ड है उसकी सारी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहाँ जा रही है, ऑक्सीजन की तरफ जा रही है, तो ये हो गया डेफिशिएंट। तो ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होता है नाइट्रेशन में नाइट्रोनियम आयन। ठीक है, तो ये हम पीछे भी कर चुके हैं। अब देखो, अब वैसे ही जो रिएक्शंस है, जैसे एल्काइलेशन है, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन है, हलोजिनेशन है, असाइलेशन है, उसमें कैसे करेंगे? और साथ ही जो सल्फोनेशन है उसमें तो एस ओ थ्री ही होता है, वो तो fuming H two S O four में ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, तो उसका जनरेट करने का कोई टेंशन नहीं है। अब यहाँ पर अगर आप हलोजिनेशन देखो, हलोजिनेशन में कैसे हम जनरेट करते थे इलेक्ट्रोफाइल को, जैसे मान लो क्लोरीन है, ठीक है, उसके साथ हम एनहाइड्रस A L C L three डालते थे, तो वहाँ से क्या होता था, जो ये क्लोरीन है सी एल नेगेटिव इसके पास चले जाता है, यहाँ पर सी एल नेगेटिव इसके पास चले जाएगा, तो ये यहाँ पर बन जाता है C L positive as a electrophile और ये हो जाता है A L C L four negative, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन यहाँ से इसका है, कंफ्यूज नहीं होना आपको, ठीक है। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रोफाइल आता है हलोजिनेशन में, वो आता है हलोनियम आयन, यहाँ पर क्लोरोनियम आयन है, ठीक है। तो ये एज ए इलेक्ट्रोफाइल एक्ट करता है। अगर हम बात करें फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन की या फिर फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन की, ठीक है, असाइलेशन की या फिर एल्काइलेशन की, उसमें किस तरह से इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होते थे, क्या करवाया था। अब यहाँ पर आपको आर एक्स लेना है, जैसे C H three C L ले लेते हैं, फिर से एनहाइड्रस A L C L three जो कि लुईस एसिड होता है उसकी प्रेजेंस में, क्योंकि एसिड डेफिशिएंट होते हैं तो ये सी एल नेगेटिव को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी, तो यहाँ पर रिमेनिंग रह जाता है सी एच थ्री पॉजिटिव, आगे आपके पास इलेक्ट्रोफाइल और आ जाता है A L C L four negative. तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रोफाइल है that is C H three, मतलब आर पॉजिटिव. उसी तरह से जो असाइलेशन होता है, असाइलेशन में सी एच थ्री, असाइलेशन में आप क्या करते हो, C H three R C O C L, R C O C L लेते हैं, आर कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर हम सी एच थ्री ले रहे हैं। Again A L C L three की प्रेजेंस में क्या हो जाता है, यहाँ से जो क्लोरीन है सी एल नेगेटिव इसके पास चले जाएगा और जो पीछे लेफ्ट आउट रहेगा अपना electrophile that is C H three C O positive, ठीक है, और ये आ जाता है A L C L four negative. इस तरह से यहाँ पर आपके पास ये आ जाता है इलेक्ट्रोफाइल, ये इलेक्ट्रोफाइल आ गया, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम कर चुके हैं पीछे भी, तो यहाँ पर जस्ट रिवीजन करा कि जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल किस तरह से होती है। जो सल्फोनेशन है, सल्फोनेशन में जो fuming H two S O four है उसमें एस ओ थ्री प्रेजेंट होता है। अगर हम सल्फोनेशन भी लिखें, सल्फोनेशन में क्या होता है, fuming H two S O four हम लेते हैं तो fuming H two S O four का मतलब होता है H two S O four के साथ एस ओ थ्री भी प्रेजेंट है। उसके केस में सल्फोनेशन के केस में जो इलेक्ट्रोफाइल होता है that is S O three. तो यहाँ पर one two three four five, five reactions करी थी। फाइव रिएक्शंस के लिए यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल कैसे जनरेट होते हैं वो हम देख चुके हैं। Step number one, step number है ई पॉजिटिव का जनरेशन, इलेक्ट्रोफाइल का जनरेशन, ठीक है। फिर है कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन। अब देखो कैसे कार्बोकैटायन बनाना है वो भी देख लेते हैं, ठीक है, कैसे बनता है। एक्चुअली क्या होगा, जो बेंजीन है, अब आपके पास इलेक्ट्रोफाइल प्रेजेंट है, अब जो बेंजीन होगा, जो बेंजीन है उस पर अटैक करेगा। देखो यहाँ पर बेंजीन बना दी और कोई भी इलेक्ट्रोफाइल हम जर्नलाइज कर देते हैं, ई पॉजिटिव कर लेते हैं, इन पांचों में से कोई भी हो सकते हैं या फिर सम अदर इलेक्ट्रोफाइल भी हो सकता है। अब क्या होता है यहाँ पर, सिंस ये ई पॉजिटिव है तो ये जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो इसको अट्रैक्ट करेगी। देखो जब भी मूवमेंट होता है ना, एक्चुअली हो क्या रहा है, इलेक्ट्रोफाइल यहाँ जाके इस कार्बन पे लग जाएगा, लेकिन क्या होता है जो ये हम बनाते हैं एरोस, ये रिप्रेजेंट करता है इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट, इसीलिए हमें इसी तरह ये बॉन्ड की तरफ से बनाना पड़ेगा कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो अट्रैक्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रोफाइल को। एक्चुअली अगर आपने और समझना है, नहीं समझ आ रहा है तो देखो क्या होता है, ये जो बॉन्ड है ना, तो ये ऐसे कर सकते हो, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस कार्बन पे आ गई, इधर पॉजिटिव आ गया, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर है तो ई पॉजिटिव यहाँ पर लगा, ठीक है। इस तरह से भी आप कर सकते हो। तो यहाँ पर हाइड्रोजन तो ऑलरेडी था, अब यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल भी लग गया है क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हमने यहाँ पर रखी है, यहाँ पर शिफ्ट करा दिया ये बॉन्ड। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दूसरा कार्बन हो जाएगा पॉजिटिव, ये हो जाएगा पॉजिटिव यहाँ पर। तो ये बन गया है आपका क्या, कार्बोकैटायन भी कह सकते हो आप, लेकिन इसका एक पर्टिकुलर नेम होता है। तो इसका क्या नेम होता है, इसका नेम होता है सिग्मा, सिग्मा कॉम्प्लेक्स इसे कहते हैं हम, सिग्मा कॉम्प्लेक्स कहते हैं हम इसे, या फिर हम इसे कहते हैं अरीनियम, अरीनियम आयन, ठीक है। अरीन्स का आयन, अरीन है benzene one of the arene है, तो अरीन का आयन is arenium ion, या फिर हम इसे सिग्मा कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, ठीक है। अब सिग्मा कॉम्प्लेक्स क्यों कहते हैं ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि देखो सारे जो कार्बन्स है ये एस पी टू है, एस पी टू है, एस पी टू है, एस पी टू है, और यहाँ पर जो ये हाइड्रोजन, यहाँ पर एक हाइड्रोजन होगा, ये वाला कार्बन भी एस पी टू है क्योंकि one two and three, three sigma bond से बना रहा है। लेकिन अगर आप देखोगे जो ये वाला कार्बन है जिस पे इलेक्ट्रोफाइल लगा है, this carbon is S P three hybridised, ठीक है। तो यहाँ पर एक और सिग्मा बॉन्ड बना है क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल लगा है, इसीलिए इस कॉम्प्लेक्स का नाम दे दिया गया सिग्मा कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो ये इंटरमीडिएट होता है, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट ही है। देखो कार्बोकैटायन तो एक बिगर टर्म है ना कि ये कार्बोकैटायन है क्योंकि कार्बन पे पॉजिटिव है। अब क्या है पर्टिकुलर, इसका नेम क्या है, सिग्मा कॉम्प्लेक्स कहते हैं या फिर अरीनियम आयन कहते हैं। अब जो ये सिग्मा कॉम्प्लेक्स होता है इसकी भी ये कहानी है। जो ये सिग्मा कॉम्प्लेक्स है, ये जो अरीनियम आयन है, Arenium ion is resonance resonance stabilized stabilized ठीक है। जो ये अरेनियम आयन होता है वो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होता है। कैसे? इसमें रेजोनेंस होती है। अब ये फर्स्ट हमने बता दिया कि कार्बोकेटाइन बन गया है यहाँ पर, लेकिन इसकी हमने स्टेबिलिटी भी बतानी है कि ये क्यों यहाँ पर आया है, क्योंकि ये रेजोनेंस से स्टेबलाइज होता है ये आयन। अब इसके हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे सिग्मा कॉम्प्लेक्स के, ठीक है। पहले स्टार्ट करते हैं इससे, एज सच रखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर हाइड्रोजन है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नहीं सॉरी, यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है, और यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज है। अब देखो क्या होता है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगी, ठीक है। तो फर्स्ट हमारे पास रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा, तो बाकी सब चीज़ें आपको एज सच रखनी है। जहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी गई है वहाँ पर आपको बॉन्ड बनाना है, जहाँ पर ये बॉन्ड शिफ्ट हुआ है उसकी जगह बॉन्ड बनाना है। अगर ये बॉन्ड यहाँ से यहाँ गया है तो पिछले कार्बन पे डेफिशिएंसी आ जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर पॉजिटिव साइन आ जाता है। नेक्स्ट में क्या करोगे आप, नेक्स्ट में क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ गया है, नेक्स्ट में ये वाला बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट कर जाएगा, तो आपके पास जो स्ट्रक्चर बन जाएगा वो आ जाएगा हाइड्रोजन और इलेक्ट्रोफाइल एज सच, ये बॉन्ड भी एज सच। अब यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन हो रही है और इसके पीछे वाला जो कार्बन है उस पर पॉजिटिव साइन आ जाता है। तो ये जो तीनों स्ट्रक्चर है, अब देखो यही क्यों यहीं पर एंड क्यों किया है, क्योंकि फर्दर आप यहाँ से यहाँ मूव करोगे तो आपके पास पॉजिटिव ये आ जाएगा, पॉजिटिव इधर आ जाएगा, मतलब पिछले वाला स्ट्रक्चर ही बन जाएगा। तो ये तीनों क्या है, ये तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है इसके, ठीक है। तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है क्योंकि यहाँ पर इस तरह से रेजोनेंस देखने को मिलती है। अब क्या होता है इन तीनों का, क्योंकि हम कहते हैं कि रेजोनेंस हाइब्रिड हम स्ट्रक्चर लेते हैं, उसका मिक्स करके एक रेजोनेंस हाइब्रिड मिलता है जो आपका फाइनल स्ट्रक्चर होता है। तो इन तीनों को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, देखो यहाँ पर डीलोकलाइजेशन मतलब मूवमेंट ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स कहाँ कहाँ हो रही है। अगर आप यहाँ से देखो पॉजिटिव चार्ज कहाँ कहाँ आ रहा है, आपका पॉजिटिव चार्ज यहाँ भी आ रहा है, इधर भी आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर भी आ रहा है और ऊपर भी आ रहा है। सिर्फ और सिर्फ जो ये डीलोकलाइजेशन है ये इस sp3 carbon पे नहीं हो रही है, और वैसे भी जो डीलोकलाइजेशन होती है वो sp2 में होती है। कभी भी sp3 वाला कार्बन बीच में आ जाए वो आपकी डीलोकलाइजेशन में नहीं पार्ट लेगा, क्योंकि उसके पास अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल ही नहीं है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो कहाँ से कहाँ तक आपको दिखाई दे रही है, आप ऐसे भी ये डॉट बना सकते हो यहाँ वाले कार्बन से लेकर, मतलब ये जो डीलोकलाइजेशन है ये इन इन कार्बन्स तक चल रही है, मतलब पॉजिटिव चार्ज जो है वो इस कार्बन से लेकर इस कार्बन तक आ रहा है, लेकिन इसमें नहीं, ठीक है, लेकिन इस कार्बन पे नहीं आ रहा है और इस कार्बन पे हाइड्रोजन है और इलेक्ट्रोफाइल है, और साथ ही साथ जो ये वाला कार्बन है that is sp3 hybridised. तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो सिग्मा कॉम्प्लेक्स है that is resonance stabilised, और साथ ही साथ जो इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आए हैं वहाँ से देखने को मिला कि जो आपकी डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स है वो सिर्फ और सिर्फ sp2 में ही है, वो sp3 carbon में आके वो क्या हो जाती है, ब्रेक हो जाती है delocalisation, no delocalisation at sp3 hybridised carbon. तो ये इसका हाइब्रिड स्ट्रक्चर हमने बता दिया। यहाँ से हमें पता चला कि जो अरीनियम आयन है वो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है और नो डीलोकलाइजेशन, नोट, नोट करके लिखेंगे, no delocalisation, delocalisation of electrons at sp3 hybridised carbon, carbon, ठीक है। sp3 में कोई नहीं है, इसीलिए ये जो सर्कल है ये हमने अधूरा ही रखा है क्योंकि इस कार्बन पे कोई डीलोकलाइजेशन नहीं है, ठीक है। तो सेकंड स्टेप भी हो गया। तो थर्ड स्टेप आता है रिमूवल ऑफ प्रोटॉन, ठीक है। अब जो हमारे पास स्ट्रक्चर था ये चीज़ थी, ये देखो यहाँ पर हाइड्रोजन है, यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल है और यहाँ पर आपके इस तरह से बॉन्ड से इधर पॉजिटिव हो गया। ये कार्बोकेटाइन का एक हमने कोई स्ट्रक्चर ले लिया है। अब यहाँ पर रिमूवल ऑफ प्रोटॉन करने की क्या ज़रूरत पड़ी, मतलब माइनस एच पॉजिटिव क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखो जब ये केटाइन बना था, जब ये चीज़ बनी तो यहाँ पर एरोमेटिसिटी जो रिंग की थी, because benzene is aromatic, तो ये करने पे जब इसका कार्बोकेटाइन बना था तो वहाँ पर जो एरोमेटिसिटी थी वो लूज हो गई थी। So to regain the aromatic character, to restore the aromatic character, यहाँ से एच पॉजिटिव आपको निकालना पड़ेगा, प्रोटॉन का आपको रिमूवल यहाँ से करवाना पड़ेगा टू रीगेन द एरोमेटिसिटी। अब ये कैसे होगा, क्योंकि डिफरेंट आपने रिएक्शंस देखी थी, उसमें जो दूसरा प्रोडक्ट था, काउंटर प्रोडक्ट था, जैसे फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, असाइलेशन, हलोजिनेशन, उनमें क्या था, A L C L four negative counter, counter part था, ठीक है। एक तो आपका इलेक्ट्रोफाइल बन गया था, दूसरा रिमेनिंग पार्ट ये था। अब ये क्या करेगा, ये इस पे अटैक करेगा और यहाँ से एच पॉजिटिव निकाल देगा, ठीक है, यहाँ से एच पॉजिटिव निकालेगा और ये जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, ये हाइड्रोजन और कार्बन का जो बॉन्ड है वो क्या हो जाएगा, वो इस तरह से अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिंग में फॉल करवा देगा पॉजिटिव की तरफ, सो that यहाँ पर जो रिंग है वो कंप्लीट एरोमेटिक हो जाए, एरोमेटिसिटी उसकी रिटेन हो जाए। अब देखो यहाँ पर ऑलरेडी बॉन्ड्स थे, इस हाइड्रोजन का बॉन्ड यहाँ पर फॉल हो गया तो यहाँ पर बॉन्ड हो गया, और जो पॉजिटिव यहाँ पर चार्ज था वो क्या हो गया, न्यूट्रलाइज हो गया क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऊपर से आ रही है। इलेक्ट्रोफाइल एज सच यहाँ पर रहेगा और साथ ही साथ ये हाइड्रोजन एक क्लोरीन मिलकर के एच सी एल बना देंगे और लेफ्ट आउट हो जाएगा A L C L three, ठीक है। तो इस तरह से रिमूवल ऑफ प्रोटॉन करके रिएक्शन कंप्लीट होती है, ठीक है। फाइनल प्रोडक्ट आ गया आपके पास कि बेंजीन पे अपना इलेक्ट्रोफाइल लगा है। एंड दूसरे केसेस में अगर हम बात करें जैसे जैसे अपना नाइट्रेशन में क्या था, जैसे नाइट्रेशन के केस में जो दूसरा प्रोडक्ट था that was H S O four negative, ठीक है, या फिर सल्फोनेशन में भी कह सकते हैं। तो इसमें भी सेम चीज़ होगी, यहाँ से एच पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्शन होगी, यहाँ से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नीचे फॉल आउट हो जाएगा और यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल है, एरोमेटिसिटी रीगेन हो जाएगी और साथ ही साथ ये हो जाएगा H two S O four, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, removal of H positive, removal of H positive हो रहा है, प्रोटॉन रिमूव हो रहा है और इस करके हमारा फाइनल प्रोडक्ट हमें मिल जाता है। और ये थी थ्री स्टेप मैकेनिज्म, ठीक है। तो रिवाइज करते हैं कि मैकेनिज्म में क्या-क्या था। First was generation of electrophile, E positive generate करवाओ, अलग-अलग रिएक्शंस के लिए अलग-अलग मेथड्स हैं। फिर था कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट, जो कि हम सिग्मा कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, जिसे उसका formation. Last was proton, proton का रिमूवल, ठीक है। प्रोटॉन का रिमूवल क्यों करवाना है, to restore, to restore the aromatic character, ठीक है, to regain the aromatic character, वहां से प्रोटॉन का रिमूवल करवाना पड़ा। तो ये थ्री स्टेप में मैकेनिज्म होती है इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन ऑफ बेंजीन की, ठीक है। तो ये था मैकेनिज्म। मिलते हैं नेक्स्ट, uh, लेक्चर में, जिसमें हम बात करने वाले हैं एडिशन रिएक्शंस की। Okay, bye bye.